Hey guys, this is Ritu Sharma, welcome to EduFlight. जैसा कि थंबनेल देख के आपको पता चल ही गया होगा, मैं एक न्यू सीरीज शुरू करने जा रही हूँ यहाँ पे, जहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे DSSSB PGT commerce का जो एग्ज़ाम होता है उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को। ओके, और जो फर्स्ट क्वेश्चन पेपर मैं डिस्कस करूँगी यहाँ पे वो 2015 का है। मैं यहाँ पे आपके साथ सिर्फ आंसर को ही नहीं बताऊंगी, मतलब कि क्वेश्चन है और उसका आंसर मैंने बता दिया, नहीं, ऐसा नहीं होगा, बल्कि मैं डिटेल में एक्सप्लेन करूंगी आपको कि अगर कोई पर्टिकुलर क्वेश्चन है तो उसका जो आंसर है वो ही उसका आंसर क्यों है, तो हम यहाँ पे डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे। ओके, डिटेल में डिस्कस करेंगे। और ये जो सीरीज़ रहेगी ना वो सिर्फ DSSSB के लिए ही इंपॉर्टेंट नहीं है, बल्कि PGT commerce का कोई भी एग्जाम होता है सबके लिए इंपॉर्टेंट है। अगर आपका COMMERCE से नेट का एग्जाम है उसके लिए भी ये इंपॉर्टेंट रहेगा, और अगर आपका कोई Assistant professor का एग्जाम है उसके लिए भी ये इक्वली इंपॉर्टेंट रहेगा। ओके, तो ये पार्ट वन है। शुरू करते हैं आज की सीरीज़ का फर्स्ट क्वेश्चन।
मैं दिखा देती हूँ यहाँ पे, ये देखो, ये 2015 का एग्ज़ाम है DSSSB का। पहले ये ऑफलाइन होता था लेकिन अब ये ऑनलाइन होने लगा है 2018 से। तो इन्हीं क्वेश्चंस को हम लोग डिस्कस करेंगे यहाँ पे और एक एक करके हम सारे क्वेश्चंस को यहाँ पे डिस्कस करेंगे। ओके।
तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ये क्या बोल रहा है भाई, देखो कि fixed cost remain at the same level irrespective of change in, मतलब किसके चेंज होने पर फिक्स्ड कॉस्ट पे कोई भी इम्पैक्ट नहीं पड़ता, उसका जो लेवल है वो क्या रहता है, सेम रहता है। तो ये हमारा क्वेश्चन है। अब देखो, हमें पता है कि दो तरीके की हमारी कॉस्ट होती है, एक होती है आपकी फिक्स्ड कॉस्ट और एक होती है आपकी वेरिएबल कॉस्ट, राइट। तो वेरिएबल कॉस्ट वो कॉस्ट होती है जो जैसे जैसे हम प्रोडक्शन को इंक्रीज करते हैं वेरिएबल कॉस्ट भी हमारी साथ में इंक्रीज होती जाती है। शॉर्ट रन के अंदर इनपुट फैक्टर हमारे क्या होते जाते हैं, इंक्रीज होते जाते हैं। ओके, तो वेरिएबल कॉस्ट इंक्रीज होती है, लेकिन फिक्स्ड कॉस्ट वो कॉस्ट होती है जो प्रोडक्शन के वॉल्यूम में चेंज होने से उसके साथ चेंज नहीं होती। फिक्स्ड कॉस्ट देखो नाम से समझ में आ रहा है ना, क्या रहती है, सेम लेवल पर रहती है। ओके, ये इसका ग्राफ होता था ना, याद है फिक्स्ड कॉस्ट का। तो हम कितना भी प्रोडक्शन बढ़ा ले, यहाँ से यहाँ से यहाँ से, शॉर्ट रन में जो क्या है हमारी फिक्स्ड कॉस्ट क्या रहेगी, सेम रहेगी। तो इसका आंसर का आपको आइडिया हो गया होगा, इसका आंसर क्या है हमारा, वॉल्यूम के। वॉल्यूम के चेंज होने पर फिक्स्ड कॉस्ट में कोई भी इम्पैक्ट नहीं पड़ता, उसका जो लेवल है वो क्या रहता है, सेम रहता है। ओके, तो इसका आंसर हो गया हमारा वॉल्यूम। तो I hope ये क्वेश्चन अच्छे से क्लियर हुआ होगा। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन देखो क्या बोल रहा है, decision making is a future oriented activity, it involves forecasting and planning. The function of decision making is to choose alternative for the, और ऑप्शंस क्या क्या हैं हमारे पास, फ्यूचर, प्रेजेंट, प्रॉफिट या फिर लॉस। ओके, तो देखो अब ये पूछ रही है कि हम अल्टरनेटिव चूज करते हैं यहाँ पे फ्यूचर के लिए, प्रेजेंट के लिए, इन दोनों में से कोई हमारा आंसर हो सकता है, लेकिन ये प्रॉफिट और लॉस तो हमारे आंसर क्या हो गए, कैंसिल हो गए, क्योंकि यहाँ पे ये क्या है, रिलेवेंट ही नहीं है ना ये प्रॉफिट और जो लॉस स्टेटमेंट है, ठीक है, क्योंकि ये बोल रहा है कि इस टाइम के लिए ये हम यहाँ पे अल्टरनेटिव को चूज करते हैं, राइट।
तो अगर आप ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ोगे तो इसने क्या बोला, decision making is a future oriented activity. अब इसने क्वेश्चन में ही हमें क्या दे दिया, हिंट दे दिया है ना, कि हम क्या करते हैं इसमें फॉरकास्टिंग करते हैं और प्लानिंग करते हैं। तो फॉरकास्ट किसको करते हो भैया, फ्यूचर को करते हो ना। प्लानिंग भी हम किसके लिए करते हैं, फ्यूचर के लिए। तो डिसीजन मेकिंग इज द जो होता है वो चूज करते हैं हम उसमें अल्टरनेटिव किसके लिए, फ्यूचर के लिए। और हमारा करेक्ट आंसर क्या हो गया, फ्यूचर। ठीक है भाई, क्वेश्चन नंबर थर्ड को देखते हैं क्या बोल रहा है, which concept of marketing based on customer satisfaction की पॉइंट। अब ये बोल रहे हैं मार्केटिंग का कौन सा कॉन्सेप्ट है जिसके अंदर हम कस्टमर सेटिस्फेक्शन पे ज़्यादा ध्यान देते हैं। तो I hope आप लोगों को पता होगा कि जो हमारा ओल्ड कॉन्सेप्ट होता था ना मार्केटिंग का, उसमें हम क्या करते थे, प्रॉफिट पे ज़्यादा ध्यान देते थे, सेल्स पे ध्यान देते थे कि मार्केट में हमारा क्या होना चाहिए, प्रोडक्ट जो है सेल होना चाहिए जैसे तैसे, कस्टमर की नीड पे उतना ज़्यादा ध्यान नहीं दिया, दिया जाता था। ओके, लेकिन जब हमारा न्यू कॉन्सेप्ट आया ना मार्केटिंग का, उसमें हम कस्टमर के सेटिस्फेक्शन पे बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं। तो सबसे पहले तो यहाँ पे आपको जो डिफरेंट मार्केटिंग कॉन्सेप्ट है ना वो पता होने चाहिए। ठीक है, तो एक क्वेश्चन के साथ साथ देखो आपके कितने सारे क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस हो जाएंगे। तो जो हमारे मार्केटिंग कॉन्सेप्ट्स आए डिफरेंट, ये मैंने वन बाय वन लिखे हुए हैं यहाँ पे। तो जो सबसे पहले आपका मार्केटिंग कॉन्सेप्ट था सबसे ओल्ड, वो था आपका प्रोडक्शन कॉन्सेप्ट। ठीक है, प्रोडक्शन कॉन्सेप्ट था। यहाँ पे क्या बोला जाता था प्रोडक्शन कॉन्सेप्ट के अंदर कि जो कस्टमर है ना वो क्या करता है, फेवर करता है ऐसे प्रोडक्ट्स को that are available and highly affordable. मतलब जो मार्केटिंग में बहुत ज़्यादा अवेलेबल हो और हाईली अफोर्डेबल का मतलब जिसकी कॉस्ट क्या हो, कम हो, जो उसको कम प्राइस पे मिल जाए। ओके, तो इनकी ये अजम्पशन थी प्रोडक्शन कॉन्सेप्ट की कि कस्टमर ऐसे प्रोडक्ट को प्रेफर करता है जो उसको चीप कॉस्ट पर मिल जाए, ज़्यादा प्राइस ना पे करना पड़े। तो इनका क्या होता था कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन करो, प्रोडक्शन को बढ़ाओ ज़्यादा से ज़्यादा, इससे क्या होगा, कॉस्ट हमारी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। ओके, तो ये इनकी अजम्पशन थी यहाँ पे। तो प्रोडक्शन कॉन्सेप्ट क्या बोलता था, प्रोडक्शन करो ज़्यादा से ज़्यादा ताकि हमारी कॉस्ट क्या आए, कम आए, ताकि हम मार्केट में अपने प्रोडक्ट को कम प्राइस पर सेल कर पाएँ। तो ये प्रोडक्शन कॉन्सेप्ट था हमारा। फिर इसके बाद आया, इन्होंने सोचा कि अब सारी कंपनीज ही ऐसा कर रही है तो कुछ नया लेके आना पड़ेगा, है ना। तो फिर आया आपका प्रोडक्ट कॉन्सेप्ट। तो उसके साथ एक और चीज़ नई हो गई कि आप अपने प्रोडक्ट की ना क्वालिटी अच्छी कर दो, क्योंकि जिस प्रोडक्ट की क्वालिटी अच्छी होती है ना वो अपने आप ही मार्केट में क्या हो जाता है, सेल हो जाता है। कस्टमर जो है क्वालिटी प्रोडक्ट को सर्च करते हैं मार्केट के अंदर। तो प्रोडक्ट कॉन्सेप्ट क्या बोलता था कि customer will favour products that offer the most quality performance and innovative features. ठीक है, तो अलग अलग फीचर्स आने लगे चीज़ों के अंदर। तो ये आया हमारा प्रोडक्ट कॉन्सेप्ट जिसके अंदर हम क्वालिटी पे ध्यान देते थे प्रोडक्ट की। ओके, फिर इसके बाद जब बाकी सारी कंपनीज भी अपनी क्वालिटी इंप्रूव करने लग गई, फिर अब हम और डिफरेंट क्या करें, तो थर्ड आया आपका सेल्स कॉन्सेप्ट। और ये सेल्स कॉन्सेप्ट क्या बोलता था कि अब हमने क्वालिटी भी अच्छी कर ली, चीप कॉस्ट पे भी बना लिया हमारा प्रोडक्ट, तो अब क्या डिफरेंट करें। तो इन्होंने सोचा, इनकी अजम्पशन आई कि हम कस्टमर को बताएं अपने प्रोडक्ट के बारे में, एडवर्टाइजमेंट करें, प्रमोशन करें अपने सॉरी प्रोडक्ट का। ओके, तो ये क्या बोलता था, consumers will not buy enough of the firm's product unless it undertake a large scale selling and promotion effort. तो हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे प्रमोशन एफर्ट्स करने पड़ेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा सेल एडवर्टाइजमेंट करो, ऑफर्स निकालो, ताकि कस्टमर को क्या पता चले, हमारे प्रोडक्ट के बारे में नॉलेज मिले, पता चले। ओके, तो एग्रेसिव सेलिंग पे यहाँ पे क्या दिया जाता था, ध्यान दिया जाता था। ओके, तो ये तीन कॉन्सेप्ट थे, और भी हैं अभी। फिर आया आपका जो अभी चल भी रहा है मार्केटिंग कॉन्सेप्ट। क्या आया हमारा मार्केटिंग कॉन्सेप्ट। ये क्या बोलता था कि अब जो पुराना वाला कॉन्सेप्ट थे ना, जितने भी अभी हमने तीन पढ़े, वो काम नहीं करेंगे, अब हमें कस्टमर की नीड पे ध्यान देना पड़ेगा। तो इसकी जो अजम्पशन थी वो क्या थी, knowing the need and wants of the market and delivering the desired satisfaction better than competitors do. जो आपके कंपिटिटर्स फैसिलिटी प्रोवाइड करा रहे हैं ना, उससे ज़्यादा सेटिस्फैक्शन आप अपने कस्टमर को प्रोवाइड कराओ, तब जाके आपका प्रोडक्ट क्या होगा, सेल होगा। ओके, और यहाँ पे ये क्या बोलता है यहाँ पे कि the job is not to find the right customer for your product. अब ये वाला कॉन्सेप्ट गया कि आप अपने प्रोडक्ट के लिए कस्टमर फाइंड करते थे, नहीं, but to find the right product of your customer. लेकिन जो आपकी टारगेट मार्केट है ना और जो आपकी कस्टमर है उसके लिए राइट प्रोडक्ट क्या होगा वो बनाओ आप, जो कस्टमर चाहता है ना वो प्रोडक्ट बनाओ। तो जो मार्केटिंग कॉन्सेप्ट था ना, इसमें टोटली किस पे ध्यान दिया जाता है, कस्टमर पे। ये कस्टमर ओरिएंटेड कॉन्सेप्ट है आपका, ठीक है। देखो ऐसा नहीं होता कि एक टाइम पे एक ही कॉन्सेप्ट काम करता है, मिक्सचर ऑफ कॉन्सेप्ट्स काम करता है, डिपेंड करता है आपका प्रोडक्ट कैसा है, ठीक है। तो ऐसा नहीं है जो अभी हमने पीछे पढ़े हैं कि ये बिल्कुल ही काम नहीं करते हैं, अभी ये भी अभी काम करते हैं, लेकिन जो अभी मॉडर्न कॉन्सेप्ट आया आपका मार्केटिंग का, ये क्या बोलता है, कस्टमर पर ज़्यादा ध्यान दो, कस्टमर के सेटिस्फेक्शन पर ज़्यादा ध्यान दो। ओके, फिर नेक्स्ट है हमारा, इससे भी आगे आ गया है एक अभी सोशल मार्केटिंग कॉन्सेप्ट। अब नाम से पता पड़ रहा है ये सोसाइटी के बारे में भी सोचता है, ठीक है। Marketing strategy should deliver value to the customer in a way that maintains or improves both the customer and the society well-being. मतलब हमें कस्टमर सेटिस्फेक्शन पे भी ध्यान रखना है और ऐसी चीज़ों पे भी ध्यान रखना है जो सोसाइटी के वेलबींग के लिए हो। जैसे कि आपने देखा होगा आजकल रेफ्रिजरेटर आते हैं ना, वो क्या होते हैं, एनवायरनमेंट प्रोटेक्टिव होते हैं, लाइक लेस इलेक्ट्रिसिटी आपकी यूज़ करते हैं, तो वो क्या एनवायरनमेंट फ्रेंडली भी हो गए ना भाई। तो ये थे हमारे मार्केटिंग के कॉन्सेप्ट, ठीक है। और मार्केटिंग कॉन्सेप्ट ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें हम कस्टमर की सेटिस्फेक्शन पे ध्यान रखते हैं। तो देखो भाई हमारा क्वेश्चन क्या था कि किस कॉन्सेप्ट में हम कस्टमर की सेटिस्फेक्शन पे ज़्यादा ध्यान रखते हैं, ये हमारा की पॉइंट होता है, ठीक है। तो ओल्ड कॉन्सेप्ट जो थे इसमें तो हमने ऐसा कुछ भी नहीं पढ़, ठीक है। और फिर आपका जो सेकंड ऑप्शन है मॉडर्न कॉन्सेप्ट, इसको हम रख सकते हैं स्टैंड बाय पे, देखते हैं ये हमारा आंसर है या नहीं। लेकिन जो थर्ड है देखो Entity concept of the business. अब एंटिटी कॉन्सेप्ट जो होता है ये बिजनेस का कॉन्सेप्ट है, मार्केटिंग का कॉन्सेप्ट नहीं है ना। बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट आपने पढ़ा होगा कि बिजनेस की आइडेंटिटी जो है अलग होती है उसके ओनर से। तो ये वाला ऑप्शन तो हमारा डिलीट हो गया यहाँ पे, और इसी के साथ क्योंकि ये ऑप्शन डिलीट हो गया तो ऑल ऑफ द अबव भी क्या हो गया हमारा, डिलीट हो गया। अब हमारे पास दो ऑप्शन बचे। तो अभी जो मैंने आपको कॉन्सेप्ट बताया उसमें ओल्ड कॉन्सेप्ट में हम कस्टमर के नीड पर ध्यान नहीं देते थे, तो हमारा ऑप्शन क्या बचा भाई, मॉडर्न कॉन्सेप्ट ऑफ मार्केटिंग जो है वो कस्टमर के सेटिस्फेक्शन पर ज़्यादा ध्यान देता है। ओके, तो हमारा आंसर हो गया क्या, मॉडर्न कॉन्सेप्ट्स ऑफ मार्केटिंग। तो आई होप अभी जितना भी हमने ये कॉन्सेप्ट्स को डिस्कस किया आपको अच्छे से क्लियर हुआ होगा। पता है कभी-कभी क्या होता है ना, मैचिंग में आ जाता है, आपको ये चार पांच दे देगा कॉन्सेप्ट्स कौन कौन से और इनको मैच करो कि इनकी फिलोसफी क्या है। ओके, तो बहुत अच्छे से देखना, इनको समझ लेना अच्छे से। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following is not an economic factor. यहाँ पे ये जो ऑप्शंस दिए हुए हैं चार, कौन कौन से, gross national product, per capita income, trends in price of goods and services and all of the above. इनमें से कौन सा हमारा इकोनॉमिक फैक्टर नहीं है? तो इन चारों ऑप्शन में से आपको चूज करना है। देखो थोड़ा कंफ्यूजिंग सा क्वेश्चन है, लेकिन मैं कोशिश करूंगी कि मैं आपको अच्छे से क्लियर कर पाऊँ ये। तो सबसे पहले तो यहाँ पे हमें पता होना चाहिए इकोनॉमिक फैक्टर होते क्या हैं, राइट। देखो यहाँ पे मैंने लिखा है कि इकोनॉमिक फैक्टर क्या होते हैं, वो फैक्टर होते हैं जो अफेक्ट करते हैं इकोनॉमी को एंड इंक्लूड करते हैं। अब इन फैक्टर में क्या क्या आते हैं, इंटरेस्ट रेट आता है आपका, टैक्स रेट, लॉ जो बनाती है आपकी गवर्नमेंट या पॉलिसीज बनाती है, वेजेस का क्या सीन है मार्केट के अंदर, गवर्नमेंट की क्या क्या एक्टिविटीज़ चल रही है, ये सब फैक्टर क्या है हमारे, किस में आते हैं, इकोनॉमिक फैक्टर्स में। और ये वो फैक्टर्स होते हैं जो डायरेक्ट रिलेशन में नहीं होते, not in direct relation with the business but influence the investment value in the future. लेकिन ये फ्यूचर में जो इन्वेस्टमेंट वैल्यू होगी उसको इम्पैक्ट करते हैं। ओके, तो इसके कुछ एग्जांपल्स हैं यहाँ पे, जैसे कि हमारा टैक्स रेट हो गया। देखो टैक्स रेट, अगर टैक्स ज़्यादा होगा तो बिजनेसमैन को क्या करना पड़ेगा, टैक्स ज़्यादा देना पड़ेगा, तो वो फ्यूचर में क्या होगा, उसके लिए जो इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी है वो कम हो जाएंगी, उसका ज़्यादा पैसा तो टैक्स देने में चला गया। As it is exchange rate ये इम्पैक्ट करता है हमारे इंपोर्ट और एक्सपोर्ट को। फिर इन्फ्लेशन रेट, मार्केट में अगर इन्फ्लेशन ज़्यादा होगा तो कस्टमर कम प्रोडक्ट को खरीदेंगे, तो जो बिजनेसमैन है वो भी क्या करेंगे, लेस इन्वेस्टमेंट करना चाहेंगे फ्यूचर में, है ना। फिर लेबर को क्या प्राइस पे करना पड़ रहा है आपको, डिमांड एंड सप्लाई की कंडीशन क्या है आपकी इकोनॉमी में है, वेजेस का क्या है, आप उतना पे कर पा रहे हैं या नहीं, लॉ पॉलिसीज़ क्या है आपकी गवर्नमेंट की, गवर्नमेंट की एक्टिविटीज़ क्या चल रही हैं, रिसेशन का क्या सीन है आपकी इकोनॉमी में। तो ये सारे क्या है हमारे इकोनॉमिक फैक्टर्स हैं। ओके, तो अब हमारे ऑप्शन क्या आते हैं हमारे पास, देखो यहाँ पे कहीं पे भी इनकम टैक्स की बात नहीं हो रही इस क्वेश्चन के अंदर, कहीं पे भी इन्फ्लेशन की बात नहीं हो रही, जो ये जो चारों पांचों ऑप्शंस दिए हुए हैं हमें यहाँ पे, है ना। तो यहाँ पे हमारा जो आंसर हो गया, इनमें से क्या नहीं है इकोनॉमिक फैक्टर, तो ये सारे ही हमारे क्या है, इकोनॉमिक फैक्टर नहीं है। हमारा आंसर क्या हो गया, ऑल ऑफ द अबव।
तो all of the above is our right answer. Okay, तो आई होप ये क्लियर हुआ होगा। आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। बोल रहे हैं द एनवायरनमेंट ऑफ बिजनेस, जो एनवायरनमेंट होता है बिजनेस का, consist of all those external things to which it is exposed and by which may influence directly और इनडायरेक्टली सेड बाय। ये किसने कहा है कि जो आपका बिजनेस एनवायरनमेंट होता है वो कंसिस्ट करता है एक्सटर्नल फैक्टर्स को जो मे बी उसको डायरेक्टली और इनडायरेक्टली क्या करते हैं, इन्फ्लुएंस करते हैं। तो ये देखो डायरेक्ट क्वेश्चन है एक, जनरली ऐसे क्वेश्चन इतनी सारी स्टेटमेंट होती हैं, इतने सारे फिलोसफियंस ने दी होती है, हम कहाँ तक याद रखेंगे। लेकिन अगर ये क्वेश्चन दोबारा आ जाता है आपके एग्जाम में तो बहुत अच्छी बात हो जाएगी, क्योंकि मैं इसका राइट आंसर आपको बता रही हूँ। ये जो ये क्या है, बिजनेस एनवायरनमेंट की थ्योरीज हैं, इन्होंने बिजनेस बहुत सारे थ्योरिस्ट रहे हैं जिन्होंने बिजनेस एनवायरनमेंट को क्या किया है, एक्सप्लेन किया है, ठीक है। जब आप देखोगे ना, पढ़ोगे ना थ्योरीज ऑफ बिजनेस एनवायरनमेंट, तो छः सात थ्योरीज हैं और सब घुमा फिरा के एक ही बात बोल रहे हैं, सब घुमा फिरा के एक ही बात बोल रहे हैं, पर सबके नाम अलग अलग हैं, ठीक है। तो ये जो थ्योरी थी, ये जो बेसिकली ये जो स्टेटमेंट थी, ये किसने दी थी, रेनेक एंड सोशल ने दी थी, ठीक है। लेकिन एक बार देख लेते हैं यहाँ पे कि बिजनेस एनवायरनमेंट होता क्या है। तो यहाँ पे देखो बिजनेस एनवायरनमेंट क्या होता है, mixture of complex dynamic and uncontrollable external factors. जो बिजनेस एनवायरनमेंट के अंदर हम कंसीडर करते हैं ना, जनरली एक्सटर्नल फैक्टर्स को कंसीडर करते हैं, क्योंकि जो इंटरनल फैक्टर्स होते हैं ना वो कंट्रोलेबल होते हैं, उनको हम अपने हिसाब से मैनेज कर लेते हैं। और ये जो एक्सटर्नल फैक्टर्स होते हैं ना वो चेंजेबल होते हैं, ठीक है, चेंज होता रहता है हमारा external environment within which our business and industry is to operated. और इसी के अंदर हमें क्या करना होता है, ऑपरेट करना होता है। इनको ध्यान में रखते हुए हमें अपनी स्ट्रेटजीज बनानी पड़ती हैं। बोल रहा है कि but internal factors also have a bearing on the strategy and other decision of an enterprise. लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि सिर्फ इंटरनल एक्सटर्नल फैक्टर्स को ही ध्यान में रख के हम अपनी स्ट्रेटजीज बनाते हैं, इंटरनल फैक्टर्स भी बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं स्ट्रेटजी को फॉर्म करने में, ओके। लेकिन वो कंट्रोलेबल होते हैं जो इंटरनल फैक्टर्स होते हैं। तो आई होप जितना भी आज हमने डिस्कस किया है वो आपको क्लियर हुआ होगा। अगर किसी भी क्वेश्चन में कोई भी प्रॉब्लम है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताना। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो भी मुझे कमेंट करना, ताकि मुझे मोटिवेशन सा थोड़ा सा फील हो और मैं ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो बना पाऊँ आपके लिए। तो वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, ताकि आपको आने वाली नोटिफिकेशन ईजिली मिल जाए। And thank you for watching the video भाई। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।